सरसों तेल में कलौंजी को मिलाकर लगाने से दूर होती हैं ये पांच समस्याएं, ऐसे करें प्रयोग। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to my channel Homie Tips. भारतीय घरों में सरसों तेल का प्रयोग काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। मुख्य रूप से खाना पकाने के लिए सरसों का तेल प्रमुख रूप से इस्तेमाल होता है। इसमें कई तरह के पोषक तत्व जैसे एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण इत्यादि पाए जाते हैं। इसमें गुणों को बढ़ाने के लिए आप इसमें कुछ चीज़ों को ऐड कर सकते हैं, जिसमें कलौंजी भी शामिल है। जी हाँ, सरसों के तेल में कलौंजी को मिक्स करके लगाने से स्वास्थ्य को कई लाभ हो सकते हैं। यह आपके सफ़ेद बाल को काला करने से लेकर स्काल्प संबंधी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। आइए जानते हैं सरसों के तेल और कलौंजी से होने वाले फ़ायदों के बारे में। बालों को काला करने में मददगार। सरसों के तेल और कलौंजी के बीजों को मिक्स करके अगर आप अपने बालों पर लगाते हैं तो इससे आपके बाल नेचुरल रूप से काले हो सकते हैं। दरअसल ये कॉम्बिनेशन बालों में कोलेजन को बढ़ाता है और रंगत सुधारने में असरदार होते हैं। इससे बालों को काला करने में मदद मिलती है। स्काल्प की समस्याओं से आराम। सरसों के तेल और कलौंजी के मिश्रण को बालों पर अप्लाई करने से आप स्काल्प पर होने वाली समस्याओं को दूर कर सकते हैं। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण स्काल्प से हानिकारक बैक्टीरिया को ख़त्म करते हैं। यह स्काल्प पर होने वाली खुजली और एलर्जी को कम करने में काफ़ी हद तक प्रभावी हो सकता है। दो मुँहे बालों से छुटकारा। अक्सर लोगों को दो मुँहे बालों की परेशानी हो जाती है। यह ना सिर्फ आपके बालों की ग्रोथ को कम करता है, बल्कि इससे बाल भी कमज़ोर होने लगते हैं। इस स्थिति में सरसों का तेल और कलौंजी का मिश्रण आपके बालों के लिए परफेक्ट हो सकता है। इससे कुछ ही दिनों में दो मुँहे बालों की समस्या दूर होती है। झड़ते बालों की परेशानी करे कम। अगर आप अपने झड़ते बालों की परेशानी से जूझ रहे हैं तो इस स्थिति में सरसों के तेल और कलौंजी का मिश्रण आपके लिए बेस्ट हो सकता है। यह बालों में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, इससे स्कैल्प खुल जाते हैं और बालों को जड़ों से मजबूती मिलती है। इससे काफ़ी हद तक गंजेपन की परेशानी कम हो जाती है। बालों को नेचुरल कलर करने में मदद करता है। सरसों के तेल और कलौंजी का मिश्रण आपके बालों को सुरक्षित रखने में प्रभावी हो सकता है। इस मिश्रण की मदद से आपके बालों का नेचुरल कलर मेंटेन रहता है। इसे लगाने के लिए एक कप सरसों के तेल में दो से तीन बड़े चम्मच कलौंजी डालकर अच्छी तरह से पका लें। इसके बाद तेल को ठंडा होने दें और फिर अपने बालों में लगाकर अच्छी तरह से मसाज कर लें। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर ऐसा है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।